स्टूडेंट्स, जो हम पहला part steel estimate, steel truss का जो एस्टिमेट का पहला पार्ट बनाए थे, उसी का अगला पार्ट है, सेम क्वेश्चन है, बस पहले वो वाला पार्ट देख लीजिएगा, उसके बाद ही हमें ये दूसरा जल्दी से समझ में आएगा। तो हमें अब निकालना है पेंटिंग। तो पेंटिंग जो निकालना है, ये इसमें two coats over one coat of priming in steel work जो है, हमें पेंटिंग करना है, सीधा सा मतलब ये है। अब वो कितने कोट करवाना है, हमें मेन अभी क्वांटिटी निकालने से मतलब है कि कितना हमारा एरिया आता है, क्योंकि पुताई जो होगी वो एरिया निकालना पड़ेगा, स्क्वायर मीटर में हमें निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो जितने भी हमने मेंबर निकाले हैं, जो जितना भी हमने स्टील वर्क जितना भी वेट हमने निकाला है, सेम मेंबर्स के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, पुताई करेंगे, पेंटिंग करेंगे, ठीक है। तो हमारा प्रिंसिपल राफ्टर है, तो अभी हमने पिछली बार क्या निकाला है, उधर उधर निकाला था हमने क्या, वेट निकाला था। तो यहाँ पर हमें क्या निकालना है, उसका एरिया निकालना है। तो एरिया नंबर वही रहेगा टू इंटू टू, जो पहले पीडीओ देख चुके हैं या जो जिसके पास पीडीएफ है वो देख लेंगे वहाँ पर। तो हमारा टू इंटू टू यानी कि वो नंबर वही है, फोर नंबर्स, लेंथ भी वही है। अब यहाँ पर विड्थ जो है ये विड्थ चेंज हो जाएगा। अब विड्थ कैसे चेंज होगा और कैसे कैलकुलेट करेंगे मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। तो ये अभी यहाँ पर इतना आया है, अब हम देखते हैं कैसे आया है। हमने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है प्रिंसिपल राफ्टर का, ठीक है। प्रिंसिपल राफ्टर जो है हमारा, उसका हमने एग्जाम्पल लिया है, ठीक है। तो हम उसका क्या यहाँ पर पेरीमीटर की बात कर रहे हैं। जो भी एंगल सेक्शन होता है हमारा इस फॉर्मेट में होगा। जैसे हमारा ये प्रिंसिपल राफ्टर दिया है टू नंबर्स, पचहत्तर बाई पचास बाई आठ, तो ये पचहत्तर हो गया एक फ्लेंज इसका, और दूसरा पचास है और इसकी थिकनेस आठ है। तो हमें पुताई करना है तो इस फेस पे करना है और इस फेस पे भी करना पड़ेगा। इसी प्रकार यहाँ भी करना है और यहाँ भी करना है। तो इसी प्रकार जैसे ये सेवेंटी फाइव है तो एक सेवेंटी फाइव इधर भी होगा, ठीक है। तो seventy five plus seventy five और इस साइड वाले के लिए फिफ्टी इस साइड लेंथ में और इस साइड भी फिफ्टी, तो ये फिफ्टी प्लस फिफ्टी कुल मिला के हमारा कितना हो गया, ये डेढ़ सौ प्लस सौ कितना हो गया, ढाई सौ। ये किस में आया है, एम एम में। तो मीटर में चेंज करेंगे तो zero point two five metre. यही चीज़ हमारा उसमें विड्थ की जगह पर, ब्रिड्थ की जगह पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर अब बात आती है कि ये थिकनेस एट एम एम को हम काउंट नहीं करेंगे, तो ये बहुत ही नेग्लिजिबल है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये डायरेक्ट ऐसे नहीं मुड़ा हुआ रहता है, ठीक है, ये ऐसे शेप में रहता है, कर्व टाइप में रहता है। तो उस थिकनेस को हम इंक्लूड नहीं करते हैं, सीधा सीधा हमें लेंथ जो है निकालना है। जैसे हमने इसको बताया ना, यही कंसेप्ट हर एक मेंबर में यूज होगा। तो चलिए हम यहाँ देखते हैं, ये देखिए यहाँ पर 0.25 यही है स्ट्रट जो पहले हम कर चुके हैं। स्ट्रट के लिए भी पचहत्तर बाई पचास बाई दस का है, दो नंबर है, लेंथ इतनी है, और इसका भी हम वो निकालेंगे तो पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ और सौ ढाई सौ हो गया, यानी कि 0.25। अब इनका मल्टीप्लाई करते जाना, ऐसे ही सारा है, इसमें हम टाइम ना व्यर्थ करते हुए हम आगे बढ़ते हैं।
अब हमने पिछले पेज पर जितना हमारा क्या था, एंगुलर सेक्शन थे, एंगल सेक्शन थे, हमने उसको पिछले पेज पर निकाल लिए हैं, वो पीडीएफ से आप थोड़ा सा देख लीजिएगा। अब नेक्स्ट हमारा टाई मेन सेंट्रल, अब ये क्या है, दूसरे प्रकार का बार है, ठीक है, फ्लैट बार्स हैं ये। तो फ्लैट बार्स के लिए ये रेक्टेंगुलर होता है, तो इसको कैसे निकालेंगे ये हम थोड़ा सा देख ले रहे हैं। तो अभी जो है हमारा एक सीधा सा ये फ्लैट बार इसी टाइप का होगा, ठीक है, रेक्टेंगुलर होता है, ये टेन सेंटीमीटर और ये एट एम एम, ठीक है, ऐसा होगा। तो इसको जो है हम कैलकुलेट करेंगे तो सीधा सीधा पेरीमीटर निकल जाएगा, दस और दस, इधर भी दस हो जाएगा, इधर भी आठ हो जाएगा, तो ये बीस सेंटीमीटर हो गया और आठ दूनी सोलह एम एम हुआ है, ठीक है। तो दोनों का यूनिट सेम करके हमें करना पड़ेगा। तो हमारा यहाँ पर जो है थोड़ा सा यहाँ देखिएगा, ये मिस प्रिंट है, ये जो टेन लिखा है ना यहाँ पर आ, हमारा क्या होगा, फिफ्टी होगा, फिफ्टी बाई एट है, ठीक है, ये फिफ्टी बाई एट है। यहाँ पर देखिए आगे इसको ब्रैकेट में किया है, वही हमने यहाँ पर टेन ले लिया, इसलिए गड़बड़ हो रहा था। तो ये हम यहाँ पर फिफ्टी ले लेंगे, ठीक है। तो हमारा ये फिफ्टी और इधर भी फिफ्टी, या पेरीमीटर सीधे निकाल लेंगे तो fifty plus eight into two कर देंगे, ठीक है। तो हमारा one one six M M में आएगा, इसको मीटर में चेंज करेंगे तो zero point one one six M metre आ जाएगा, ठीक है। ये वही चीज़ है यहाँ पर, ये दो नंबर लेंथ हम सब पहले ही कर चुके हैं, सिर्फ ब्रिड्थ यानी पेरीमीटर की बात चल रही है, ध्यान रखिएगा ये ब्रिड्थ क्या है, पेरीमीटर है। तो हमारा यहाँ से स्क्वायर मीटर में आ जा रहा है। इसी प्रकार ये हमारा गैसेट प्लेट है, ये भी सब नंबर्स वही हैं, लेंथ ब्रिड्थ वही है, इसका स्क्वायर मीटर में ही हम वहाँ भी कैलकुलेट किए थे, वही चीज़ यहाँ भी आ जाएगी। अब टोटल स्क्वायर मीटर ये है कितने, सिंगल ट्रस के लिए, फिर फाइव का मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइव ट्रस के लिए आ गया। इसी प्रकार परलिन के लिए भी एंगल सेक्शन है तो उसका भी पेरीमीटर निकाल लेंगे, ये स्क्वायर मीटर में आ गया। विनेटाइज जो लगा था उसका भी यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर जो है, जो हमने ये गेबल पोर्शन के लिए जो बाहर हमने डेढ़ डेढ़ मीटर के लिए जो एंगल सेक्शन निकाला था राफ्टर, ठीक है, तो इसके लिए यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, तो वो चीज़ देखिएगा ध्यान से, छूटना नहीं चाहिए। वहाँ हम यदि लिए हैं तो यहाँ भी लेना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक पोर्शन आप जो है कर लीजिएगा, जो हमारा 1.5 मीटर का ओवरहैंग के लिए दिए थे जो, ठीक है, तो ये आप यहाँ पे कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। फोर नंबर्स हो जाएगा, जो भी पेरीमीटर आएगा जीरो पॉइंट सॉरी इसका लेंथ 1.5 रहेगा, zero point two five perimeter आ जाएगा, ये कर लीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट हम निकालेंगे क्या, जीआई रूफिंग। ये कई बार क्वेश्चन में बोल देता है कि कितने पीस निकालना है, पीस में पूछ देता है, ठीक है, नंबर ऑफ पीस पूछता है, तो हमें उसके लिए हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे छोटा सा, ठीक है, उसमें हम ये बताएंगे कि आपका कितने piece, number of sheets, GI sheets कैसे निकालते हैं। तो यहाँ पर जो है हमारा सीधे ये हम जीआई रूफिंग के लिए क्या है, दो नंबर दोनों साइड में लगेगा, एक साइड के लिए 21.3, 21 क्लियर स्पान है, 15 सेंटीमीटर इधर और 15 सेंटीमीटर उधर अंदर जो है वॉल्स में सपोर्ट के लिए। और फिर ये लेंथ जो है 7.80 लिया है। देखिए हमारा प्रिंसिपल राफ्टर जो था वो 7.60 था, ठीक है, ये दिख रहा होगा। तो 5 सेंटीमीटर इधर बढ़ा हुआ है और 5 सेंटीमीटर इधर बढ़ा हुआ है, तो इसके लिए हमारा जो होगा वो, तो इधर जो है हमारा 5 सेंटीमीटर बढ़ा हुआ है, इधर मिनिमम 5 लेना है, यहाँ पर ज़्यादा लिया हुआ है, अपन 10 15 10 सेंटीमीटर या 5 सेंटीमीटर भी ले सकते हैं, तो इसको लेकर के ज़्यादा परेशान नहीं होना है, ठीक है। तो हमारा ये दोनों साइड के लिए हो गया, ये इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका स्क्वायर मीटर आ गया। अब नंबर ऑफ पीस, कितनी पीस जी आई सीट लगी, क्योंकि साइज़ में मिलती है ये, ठीक है, तो कितने नंबर ऑफ पीस जो लगेंगी उसको निकालने के लिए हम अलग से एक छोटा सा वीडियो बनाएंगे। नेक्स्ट है जी आई रीजिंग, ये जो ऊपर में जी आई रीजिंग है 25 सेंटीमीटर चौड़ी की हुई है, तो ये पूरा थ्रू आउट है, सीधा ये लेंथ में ही मिलता है ये, ठीक है। तो इसका जो क्वांटिटी है ये डायरेक्ट 21.30 मीटर हो जाएगा ये। ये यहाँ पर हमारा क्वेश्चन खत्म हुआ और इसका अब्स्ट्रैक्ट हमें बनाना है। तो अब्स्ट्रैक्ट के लिए स्टील वर्क जो हम निकाले हैं वो तो पूरी क्वांटिटी, ठीक है, उसका यूनिट किस में निकाले हैं, क्विंटल में निकाले हैं, केजी में निकाले हैं, तो वो, और इसका जो रेट है पर केजी का, यदि क्विंटल लिए हैं तो पर क्विंटल का रेट, और केजी है तो पर केजी का रेट लेकर के अमाउंट निकाल लेंगे। और इसके बाद पेंटिंग के लिए हम स्क्वायर मीटर और रेट का मल्टीप्लाई कर देंगे। जीआई का जो रूफिंग है स्क्वायर मीटर में यदि हम ले रहे हैं तो स्क्वायर मीटर के हिसाब से मल्टीप्लाई करके, और जीआई रीजिंग जो है रनिंग मीटर में लिए हैं यहाँ पर, तो जितना भी आया है उसका रेट कैलकुलेट करने के बाद 3% कंटिजेंसीज और 2% वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट इसका निकालेंगे, ठीक है। ये जो हमारा टोटल है इन इसका 3% फिर 2% फिर जो है सबको ऐड कर देंगे तो ये ग्रैंड टोटल हो जाएगा, यही है। और बाकी जो नंबर ऑफ सीट्स है उसको हम नेक्स्ट उसमें क्या थोड़ा सा बेसिक बताना पड़ेगा, ठीक है, कि किस किस साइज़ में अवेलेबल होती हैं सीट्स हमारी और क्या विड्थ रहता है, यदि जीआई रूफिंग है या फिर कास्ट आयरन वाली, सॉरी जो हमारी सीमेंट वाली आती है एस्बेस्टस सीट, तो उसके लिए हम नेक्स्ट एक वीडियो बनाएंगे। तो हमारा ये 3 वीडियो में एक क्वेश्चन पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। Thank you.